नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली में बाइक टैक्सी पर सरकार की ओर से लगाए गए बैन के मामले पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। इससे पहले 9 जून को ही सुनवाई में कोर्ट ने दिल्ली सरकार से कहा था कि आप अपनी याचिका केंद्र सरकार को भेज दें। अदालत ने केंद्र से दिल्ली सरकार की याचिका पर 12 जून तक जवाब मांगा था। सरकार ने फरवरी 2023 में राजधानी में बाइक टैक्सी पर तत्काल प्रभाव से बैन लगा दिया था, जिसे कैब एग्रीगेटर्स ने दिल्ली हाई कोर्ट में चुनौती दी। केस पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने मामले में अंतिम नीति आने तक एग्रीगेटर्स को सेवाएँ जारी रखने का फैसला दिया था। दिल्ली सरकार ने 26 मई को हाई कोर्ट के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी, जिस पर जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस राजेश बिंदल की वेकेशन बेंच सुनवाई कर रही है। बाइक टैक्सी को बैन करने के पीछे दिल्ली सरकार का तर्क है कि टैक्सी के तौर पर सिर्फ कमर्शियल रजिस्ट्रेशन वाले व्हीकल्स का ही इस्तेमाल किया जा सकता है, जबकि टैक्सी के तौर पर चल रही बाइक्स कमर्शियल नहीं प्राइवेट रजिस्ट्रेशन वाले हैं। केजरीवाल सरकार में परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत ने बताया था कि टू व्हीलर, थ्री व्हीलर और फोर व्हीलर एग्रीगेटर्स के लिए सरकार जल्द ही नई पॉलिसी लेकर आएगी। इससे पहले परिवहन मंत्रालय ने एग्रीगेटर्स को बाइक टैक्सी के इस्तेमाल को लेकर चेतावनी देते हुए कहा था कि ऐसा करना 1988 के मोटर व्हीकल एक्ट का उल्लंघन है। आदेश का उल्लंघन करने वालों पर 1 लाख रुपए तक का जुर्माना लग सकता है। 2015 के बाद से देश में बाइक टैक्सी सर्विस देने वाले स्टार्टअप्स की शुरुआत हुई। 2017 तक 40 कंपनियां इस फील्ड में उतर चुकी थी। हालाँकि बड़े players Ola bike, Uber Moto और रैपिडो ही रहे। ओला मोबिलिटी इंस्टीट्यूट की रिपोर्ट का दावा है कि बाइक टैक्सी का मार्केट तैंतीस हजार करोड़ से ज्यादा रेवेन्यू पैदा कर सकता है और 20 लाख से ज्यादा लोगों को रोजगार दे सकता है। इतनी बड़ी संभावना होने के बाद भी देश में बाइक टैक्सी को लेकर रूल्स और रेगुलेशन स्पष्ट नहीं है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।